कुछ plant ऐसे होते हैं जिन प्लांटों में जो mealybugs होते हैं, वाइट कीड़े होते हैं, ब्लैक कीड़े होते हैं, फंगस वगैरह का अटैक हो रखा है, क्योंकि बारिश का सीज़न है। नेचुरली बात है कि जो अटैक होता है ज़्यादातर फंगस का बरसात के सीज़न में ही होता है, क्योंकि बरसात के सीज़न में प्लांटों में पानी और वाटरिंग हो जाती है कभी-कभी और plant बारिश में ज़्यादा रहता है, तो ये समस्या आपको देखने को मिलेगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। मैं आज आपको बताऊंगी mealybugs को किस तरीके से आप हटा सकते हैं, आपके जो हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा mealybugs को हटाने का। Hello friend, good evening all of you. आप सभी कैसे हैं? होप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो ये देखिए मेरे plant पर mealybugs ने अटैक किया हुआ है और ये देखिए इसके कारण जो मेरे plant पर कलियां हैं बन नहीं रही हैं और फ्लावरिंग नहीं हो रखी है। कुछ ही दिनों से ही अटैक हुआ है, दस दिन के बीच में। और देखिए आपको दिखा दूं मैं, हर पत्ती पर mealybugs लग चुके हैं, क्योंकि यदि एक mealybugs आपके जो plant पर आ जाता है तो बहुत सारे बन जाते हैं। ये वाइट कीड़ा होता है, ये आपके plant पर है फ्लावरिंग नहीं होने देगा। जो कलियां बनती है वो पहले ही टूट कर पड़ जाती है, झड़ कर पड़ जाती है। तो इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, आपको दो चीज़ें का यूज करना है जो आपके किचन में फ्री में ही मिल जाएंगी। उससे पहले मैं आपको बता दूं गुड़हल के plant की केयर कैसे करें। गुड़हल के plant की जो मिट्टी होती है वो वेल ड्रेन मिट्टी ले और मिट्टी का जो पोट होता है उसका साइज़ आप बड़े साइज़ का पोट ले, क्योंकि जो गुड़हल का plant होता है वो बहुत ही बड़ा फैलता है और इसको कम से कम आप दस से बीस इंच का गमला कम से कम दें। जितना बड़ा पोट देंगे उस उतना ही बड़ा आपका जो plant है वो हो जाएगा। तो ये देखिए mealybugs जो है हर पत्ती के पीछे लगा हुआ है। तो अभी अभी स्टार्टिंग है, ये फुल जो है पत्तियां हैं जो कवर कर लेगा mealybugs है जो वाइट कीड़े हैं, ये हमारे plant को बिल्कुल ही ख़राब करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि जो कलियां हैं वो बनेंगी नहीं, फ्लावरिंग होगी नहीं, तो हमारे plant का क्या फ़ायदा। तो हम इनका पहले ही क्यों ना निवारण करें, क्यों ना हम बीमारी स्टार्ट हुई है तभी इसका इलाज कर दें, क्योंकि बीमारी ज़्यादा बढ़ जाती है तो नुकसान हमें ही है। तो उसके लिए क्या लेना आपको, जो किचन में होता है सभी के किचन में अवेलेबल है, हल्दी और ये लहसुन, ये दोनों फंगसाइड का काम करेंगे। बहुत ही कहते हैं आयुर्वेदिक एक तरीके से जो देसी इलाज है वो मैं आपको बता रही हूँ, सभी के किचन में है। तो उसके लिए हमें इस लहसुन को है जो छिलका उतार के इसको मिक्सी में या आप किसी तरीके से भी एक पेस्ट तैयार करना है लहसुन का। लहसुन का पेस्ट तैयार करना है और इसके छिलके को आप उतारें तो उतार सकते हैं, ना उतारना चाहे तो आप ना उतारें। पेस्ट बनाकर हमें इसको अपने plant के लिए तैयार करना है। एक fertilizer और उस fertilizer को हमें अपने प्लांटों में देना है। किस तरीके से देना है, जिस plant में आपके mealybugs वगैरह लगे हैं, कोई भी plant हो आपका, उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। क्योंकि हल्दी होती है हमारी जो बहुत ही एक मेडिसिन के तौर पर यूज की जाती है। हल्दी हमारे जो बुज़ुर्ग वगैरह ने भी बताया है, हल्दी बहुत ही गुणकारी होती है। हल्दी से आप अपने किसी भी plant की जड़ में डालते हैं तो आपके जो plant में है जो मिट्टी है वो बहुत ही अच्छे से हेल्दी हो जाती है। उसमें कीड़े वगैरह जो भी फंगस वगैरह होता है वो आपका जो plant में से जो मर जाता है। कहते हैं चींटियाँ आ जाती है तब भी हल्दी डाल देते हैं तो वह चींटियाँ वहाँ से भाग जाती है। गुड़हल के plant पे चींटियाँ और mealybugs दोनों ने अटैक होता है, क्योंकि चींटियाँ plant पर ज़्यादा रहती हैं mealybugs के कारण ही, क्योंकि चींटियाँ हैं mealybugs को खाती हैं और mealybugs है हमारे plant की जो ग्रोथ है उसको खाता है। तो हमने कर लिया है अब पेस्ट, पेस्ट है जो रेडी। इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में इसका पेस्ट बना सकते हैं। और पेस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना है, एक छलनी की सहायता से इसको है छन छान लेना है। और पहले मिला देती हूँ मैं इसमें पानी, और पानी मिलाकर इसको आप पाँच दस मिनट रख भी सकते हैं, ना रखना चाहे तो भी आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो लहसुन का जो रस होता है वो इस पानी के अंदर मिल चुका है। तो हम इस पानी को और इसको दो मिनट के लिए रख देंगे और अब करेंगे इसको छलनी से छन, क्योंकि जो इसमें जो वो होता है पेस्ट बनाया है तब कुटाई करके जो ऊपर की तरफ रह जाएगा। और इसको हम अब निचोड़ लेंगे बिल्कुल अच्छे से, इसका जो रस है वो निकाल देंगे। और आपने इसको अब यदि एक बार डाल दिया तो आपके जो plant पर mealybugs हैं हंड्रेड परसेंट गायब हो जाएंगे। आप भी ट्राई करके ज़रूर देखना। मैंने पहले भी ट्राई किया था, छः सात महीने पहले जो मेरा plant था एक में mealybugs लग गए थे, तो मेरे plant में छः सात महीने तक बिल्कुल भी mealybugs नहीं आए। अब पता नहीं ये दूसरे plant पर किस तरीके से आ गए, क्योंकि ये बारिश के सीज़न में ज़्यादातर आ ही जाते हैं फंगस वगैरह। तो हल्दी मैंने इसमें मिक्स कर ली है, लहसुन का पेस्ट भी था और हल्दी मिला दी है, दोनों का मिक्सर तैयार कर लिया है। अब हम इसको डायरेक्टली भी यूज कर सकते हैं या स्प्रे बोतल से भी यूज कर सकते हैं, जो gardening के लिए स्प्रे होती है उस, उसका भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा एक जुगाड़ किया है, देखते हैं इससे होती है नहीं स्प्रे, क्योंकि ये जो स्प्रे की पाइप होती है वो बहुत ही पतली है, क्योंकि ये मेरे जो क्लींजर की है। तो देख लेते हैं इससे हो जाएगा तो ठीक है, नहीं होगा तो हम अपने जो देसी जुगाड़ है डब्बे से ही इस पर स्प्रे कर देंगे। देखते हैं ट्राई करके, ट्राई करने में क्या जाता है।
तो मैंने इस बोतल का यूज़ किया है और देखिए इसमें शायद हल्दी फंस भी जाए, पर देखते हैं, ट्राई कर लेते हैं। तो इस तरीके से आपको स्प्रे करनी है मिली बग्स को इस तरीके से झुका के पत्तियों को, जो कि आपके पोट के अंदर ही ना पड़े, दोबारा से इसका अटैक ना हो। आप इनकी कलियों जो पत्तियां होती हैं उनको भी निकाल सकते हैं, कटिंग कर सकते हैं मिली बग्स के लिए, और इसको आप जो वॉश भी कर सकते हैं plant को, जिससे कि आपके जो मिली बग्स है वो हट जाए। बट जो दो चार दिनों के लिए तो हो जाएगा क्लीन करने पर, फिर दोबारा से अटैक हो जाता है। और जो ये मैंने आपके सामने जो बनाया है fertilizer, इसको आप लगाते हैं तो आपके plant पर सात आठ महीने तक बिल्कुल भी आपको मिली बग्स देखने को नहीं मिलेगा, नहीं चींटियाँ आएंगी। मिली बग्स नहीं होंगे तो चींटियाँ भी अटैक नहीं करेंगी और आपके plant में फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होगी। ज़्यादातर फ्लावरिंग वाले plant में ही मिली बग्स देखने को मिलते हैं। तो आप इस स्प्रे का जो आप मैंने जो मैं बनाया है fertilizer, इसका यूज आप ज़रूर करें और देखना, आप बताना, ये हंड्रेड परसेंट आपके जो plant को है देखिए राहत देगा और ये मिली बग्स है अपने आप से मर जाएंगे। तो आप पानी से धोएं तो plant को थोड़ा सा झुका के धोएं, क्योंकि जो पोट के अंदर पानी है ज़्यादातर नहीं पड़ पाए। तो मैंने उस पाइप को निकाल दिया है, मुझे पहले ही पता था इसमें हल्दी रुक जाएगी। तो आप इस तरीके से इसको डाल दें, ट्राई करने में कुछ नहीं जाता, आप भी इस तरीके से ट्राई करें न्यू न्यू आइडियाज़। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं नए नए आइडियो की खोज। तो मैंने तो इस तरीके से अपने plant को अब झुका के पाइप है निकाल दी है और मैं मनी जो मिली बग से नीचे की तरफ पड़ रहे हैं, कुछ कुछ इसके ऊपर ही चिपके रह गए हैं। कल तक ये बिल्कुल ही साफ़ हो जाएगा plant. मैं आपको इसका अपडेट भी दूंगी। इसमें फ्लावरिंग है अब स्टार्ट हो जाएगी, बीच में अब एक दस दिनों से इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रखी थी, तो ही मुझे इसका पता चला कि इसमें मिली बग्स लगे हुए हैं। तो आप भी अपने plant को देखें पीछे की तरफ से, आपके plant में भी फ्लावरिंग नहीं हो रखी है तो आप चेक ज़रूर करें। यही रीज़न होता है फ्लावरिंग ना होने का, plant में जो फंगस लग जाता है तभी फ्लावरिंग है जो plant नहीं करता। तो मेरे plant में आप देखिए, मुझे सात आठ महीने तक इसमें कुछ भी जो है fertilizer वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें अब फ्लावरिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इस तरीके से इसका यूज करें। तो बिल्कुल मैंने अपने plant को है धो दिया है एक तरीके से इस जो fertilizer से, और आप भी ऐसे ही करें। इस तरीके से जो घर पर ही बनाए एक fertilizer फ्री का ही है, कुछ भी पैसा आपको खर्च नहीं करना पड़ेगा और आपके garden है जो फ्लावरिंग से भर जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye all of you, thank you for watching.